हेलो एवरिवान वेल्कम टू माई यूट्यूब चानल सोला स्रिंगार आज मैं आप लोगों के साथ रिव्यू लेकर आई हूँ टाबर गुलाबरी रोज गलो फेस क्लिंजर का जी हाँ दोस्तों आज हम इसके बारे में जानेंगे कि ये किस प्रकार का है तो वीडियो स्टा सब्सक्राइब कर लिया है उन लोगों को बहुत बहुत धहन्यवाद और जो लोग आज पहली बार मेरे इस चैनल पर आए हैं तो उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए ये जो गुलाबरी है गुलाबरी का रोज गलो फे और इसके जो सेल्फ लाइफ है वो है टू येर्स की और इसके बॉटल के पीछे में इसके बारे में कुछ लिखा है जो मैं आपको सुना रही हूं पढ़के यहां पर लिखा है ताबर गुलाबरी रोज गलो फेस क्लिंजर डेराइब इट्स नेजरल गुटनिस फ्रॉम ड डाबर गुलाबरी रोज वाटर इट्स यूनिक ब्लेंट तू रोज एक्स्ट्रैक्ट्स ग्लींजर्स एंड मॉस्चराइजर्स वाक्स इन त्री वेज यह जो डाबर गुलाबरी का रोज गलो फेस क्लिंजर है यह आपके लिए तीन तरह से यूस्फूल है यह फेस को साफ करेगा मॉस्चराइज करेगा और उसमें चमक भी लाएगा चेहरे में तो इसके जो तीन इसके गुण हैं वो यहां पर दिये हुए हैं सबसे पहले हैं क्लिंजिंग यहां पर लिखा है इट्स नैचुरल इन ग्रेडियेंट्स जेंटली क्लिंज यूर स्कीन राइटिंग इट आफ डर्ट एंड गिविंग इट और रेडियेंट ग्लो यह आपके चेहरे से भूल कंग बैगरा को हटा कर आपके चेहरे की सफाई करेगा फिर दूसरा है मॉस्चराइज रैजिंग यहां पर लिखा है इट हेल्प्स हाइट यूर स्कीन रिमूब्स अब आपके चेहरे को रिखा हुआ है और तीसरा यहां पर लिखा हुआ है रिफ्रेशिंग तक कूलिंग एक्शन ओफ टाबर गुलाबरी रोस ग्लो फिस क्लींजर विट रोस एक्स्ट्राइट वर्क जेंटली टो गीविव यह एर इट ग्लोईंग यह आपके चेहरे को र यानि यह गुलाब जल से भी बहुत अच्छा चीज है जो आपके चेहरे के लिए बहुत ही उप्योगी है और फिर यहां पर लिखा है फिस क्लींजर विट रोस एक्स्ट्राइक वर्क जेंटली टो गीव यूर स्कीन एंड फ्रेश ग्लोईंग लुक फिर यहां लिखा है ह स्ट्राइक ग्लाबरी रोस ग्लोई फेस क्लींजर डिरेक्टली और फेस एंड जेंटली वाइप यह फेस विद अचाटन बॉल और इस्प्रेश यह एंड नवीव यूर फेस विद पर आप इसे अपने चेहरे पर डिरेक्ट भी स्ट्रे गर सकते है या फिर आप एक नहीं तुकड़ा लेकर आप उसके उपर इसे स्प्रे करके आप इसे अपने चेहरे पर लगा सकते हैं जैसा कि अभी मैंने इस वीडियो में अपने हाथ पर लगा कर दिखाया है उसी तरह से उसके बाद लिखाया है यहां पर कॉशन में आपको इसे अपनी आखों से दूर रखना है यानि अपनी आईस से दूर रखना है और आईस में स्प्रे भूल के भी नहीं करना है आप कुलाब चलको तो अपनी आखों में आराम से लगा सकते हैं लेकिन आप इस स्प्रे को अपनी आखों में ना लगाईए ऐसा यहां पर ल लिखा हुआ है for external use only store at room temperature in a dry place इसे आप room temperature में आराम से रख सकते हैं और इससे सिर्फ external यूज ही करें और उसके बाद यहां पर ingredients लिखे हुए हैं अगर आपको इस रोज क्लो फेस क्लिंजर के बारे में और भी जादा जानकारी चाहिए तो यहां पर बॉटल के पीछे में यहां पर लिखा हुआ है डाबर केर्स का और यहां पर दिया हुआ है टॉल फ्री नंबर और इसके वेब साइट का लिंक भी